साथियों, आज भी हमारे देश में, मेडिकल एजुकेशन के लिए हमारे बच्चे बाहर जा रहे हैं वैसा कि हमारे बहुत ज्यादा था मद्दमबर के परिवार के, उनके लाखो करोर और उनके खर्च हो जाते हैं और तब जाकर के, हमने पिछले दस साल में, मेडिकल सीटों को करीब करीब एक लाख कर दिया, आज में करीब करीब पच्चीस हजार युवा, हर साल विदेश में मेडिकल एजुकेशन के लिए जाते हैं और ऐसे ऐसे देश में जाना पड़ रहा है, कभी कभी को मैं सोच सुनता हूँ धहरान हो जाता हूँ, और इसलिए हमने ताइक किया है, कि अगले पांच साल में, मेडिकल लाइन में, पच्चत्तर हजार नई सीटे बनाई जाएगी साथियों, आज भी हमारे देश में, मेडिकल एजुकेशन के लिए हमारे बच्चे बाहर जा रहे हैं वैसा कि हमारे बहुत ज्यादा था मद्दमबर के परिवार के हैं, उनके लाखों करोर और उनके खर्च हो जाते हैं और तब जा करके हमने पिछले दस साल में मेडिकल सीटों को करीब करीब एक लाख कर दिया, आज में करीब करीब पचीस हजार युवा, हर साल विदेश में मेडिकल एजुकेशन के लिए जाते हैं और ऐसे ऐसे देश में जाना पड़ रहा है, कभी कभी क्यों मैं सूच सुनता हूँ धहरान हो जाता हूँ, और इसलिए हमने ताइक किया है, कि अगले पांच साल में मेडिकल लाइन में पच्छत्तर हजार नई सीटे बनाई जाएगी साथियों, आज भी हमारे देश में मेडिकल एजुकेशन के लिए हमारे बच्छे बाहर जा रहे हैं वैसा कि हमारे बहुत ज़्यादा तर मद्दमबर के परिवार के हैं, उनके लाखों करोर और उनके खर्च हो जाते हैं और तब जा करके हमने पिछले दस साल में मेडिकल सीटों को करीब करीब एक लाख कर दिया, आज मैं करीब करीब पचीस हजार युवा, हर साल विदेश में मेडिकल एजुकेशन के लिए जाते हैं और ऐसे ऐसे देश में जाना पड़ रहा है, कभी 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 मैं सोच सुलता हूँ धहरान हो जाता हूँ, और इसलिए हमने ताई किया है, कि अगले पांच साल में मेडिकल लाइन में पच्चतर हजार नई सीटे बनाई जाएगी, साथियों, आज भी हमारे देश में मेडिक जाते हैं, उनके लाखो करोर और पे खर्च हो जाते हैं, और तब जाकरके, हमने पिछले दस साल में मेडिकल सीटों को करीब करीब 1 लाइन कर दिया है, आज मैं करीब 25 अधार हुआ, हर साल विधेश मेडिकल ले सीटे ने की ली जाते हैं, और ऐसे it कि देश पे जाना अगले पांच साल में मेडिकल लाइन में 75,000 नई सीटे बनाई जाएगी